वेलकम बाइड चैनल आज मैं आपके लिए लेकर आई हो बहुती पाइसी पनीर की रेसिपी अगर आप आप स्पाइसी पनीर की रेसिपी खोच रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगा आए हैं सो इस वीडियो को पूरा देखें स्किप विल्कुल ना करें वरना बहुत सी चीज़े में सोचाएंगी सो विदाओ फुर्द एनिया आटो लेस्स के स्टारट सो दर फुर्स तिंग हामे रहना अपने कढ़ाई में तेल और इसे अच्छे से गरम होने देना है इसके बाद मैंने लिया है दो मीडियम साइस का बड़ा कटा हुआ प्यास और दो से तीन मैने छोटे कटे हुए इसमें मिर्च डाले है प्यास और मिर्च दोनों को ही हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से सौटे करेंगे ये हो जाने के बार मैंने इसमें डाला है एक मीडियम साइज का शिमला मिर्च देन मैंने इसमें तो मीडियम साइज का इसमें डाला है टमाटर इसी के साथ साथ मैंने इसमें नौ से दस डाला है काजू सबी को अच्छे से मिला लेंगे और अच्छे से सौटी कर लेंगे हम इसे बहुत ही प्यारा और रिच फ्लेवर आता है इसे कुप करने से इसे हम कवर करके कुप करेंगे और बीच बीच में मिलाते रहेंगे माकसिमम हम इसे 3 मिनट के लिए हम कुक करेंगे जादा ओवर कुक बिल्कुल बिले करना है और हम इसके बाद हम इससे एक कंटेनर में निकाल लेंगे और इसे अप ठंडा होने के लिए रखेंगे जब आपके वेजिज अच्छे से ठंडे हो जाएंगे देन इन ऐन उल्ली पनीर को डालना स्टार्ट किया था उसके बाद मैंने 1 टीस्पून डाला है इसमें हल्दी बहुत ही प्यारा कलर आजाएगा इससे और सभी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे इससे बहुत ही प्यारा और रिच फ्लेवर आता है पनीर में तो इससे फ्राई जरूर से करें पनी इसमें डाला है एक बड़ा क्टा हुआ प्याज और एक बड़ा क्टा हुआ श्रिम्ला मेच यहां भी आपको इससे चलाते रहना है दो से तीन मिनट के लिए कंटिनर्स्टी सो यह हर एक साईश से अच्छे से कुख हो जाए यह हो जाने के बाद हम इससे भी एक प्लेट मे अलग निकाल के size में रखेंगे यहाँ पर मैंने लिया है उसी कड़ाई में तेल और फिर मैंने इसमें डाला है अपना vegetable paste जो start में हमने cook किया था एक बार अच्छा से हम इसे मिला लेंगे तेन मैंने इसमें डाला है इसमें 1 डेवल स्पून के बराबर चिंजर और कालिक पेस्ट और सभी को हमें अच्छे से मिला के इसे कुख करना है 2-3 मिनिट के लिए मैंने इसे कवर करके रखा था और 20 बीच में हमसे चलाते रहेंगे जब भी आप इसे कवर करके कुख करें तो आप इसे बीच पीच में चलाते रहें परना ये नीचे से जल जाती है अब इसके फ्लेम को भी कम जादा करते रहें और बीच पीच में चलाते रहें नादा मसाला पार्ट जिसमें मैंने सबसे पहले डाला यहां पर 1 teaspoon लाल मिर्च पाउडर, 1 teaspoon हल्दी पाउडर and 1 teaspoon कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर सभी को मिला लेना है, अच्छे से हम इसे सौटे कर लेंगे क्यों कि मेरे कैमरे की बैटरी लो हो गई थी तो मैंने नमक दालने का portion record नहीं कर पाया आप यहां पर नमक जरूर से डाले और उसी के साथ साथ यहां पर डालने पन टेबल स्पॉन के बराबर kitchen king masala कोई भी brand का ले सकते हैं आप इसमें बहुत ही easily available है market में आप इसे अराम से खोच सकते हैं कोई भी brand का आप यूज़ कर सकते हैं सो मसाले सारे डालने के बाद हमें से cover करके 2-3 मिनट के लिए वापस से cook करना है और हमें से बीज बीज में अगीन चलाते रहेंगे और अब हमें से तब तक चलाना है जब तक कि इसमें जो तेल है वो अलगना हो जाए जब आपके मसाले अच्छे से cook हो जाएगे ना तो वो तेल अलग हो जाएगा और तेल अलग हो जाने के बाद वो आपको कुछ ऐसा दिखने लगेगा मिलाने के साथ साथ आपको इसके फ्लीम को कम और जाला करते रहना है बीच बीच में मिसाला जब अच्छे से cook हो जाएगा तो वो आपको कुछ ऐसा दिखेगा तेल बिल्कुल अच्छे से अलग हो चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे अपने फ्राइड कैप्सिकम और अ स्टार्ट में मैंने एक ग्लस पानी डाला ता और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लिया ता इसके बाद मुझे ऐसा लगा कि मुझे इसमें और ग्रेवी की सारवत है तो फिर मैंने इसमें एक ग्लस और बानी डाला ता इसे भी हमें अच्छे से मिला लेना है और हम अब इ मैं just sito dipnyei thatou missman a sodium पनी ड्साइब लंगेस अब टो बनगें है तो अबी यहां पर सबसे पहले आपसे मिल रखे today जब तक क्षेसे कुक हुरह है तब झाल तक हम अपने मसालों के टरफ के तरफ चलते और अपना मसाला बनाता है यहां पर मैंने लिया है टू टेबल स्पून धनिया, वन टेबल स्पून जीरा, वन टेबल स्पून काली मेच, एक बड़ी एलाजी और एक चोटी एलाजी, दो सूखे लाल मेल्च और एक तालशी निक, इन सभी को हम अपने कढ़ाई में डालेंगे और इसे हम तीन से चार मि इसे यह रेसिपी बिल्कुल बदल जाएगी और बहुत ही स्पेशल हो जाएगा इसे आपको कंटीनियूसली स्टेयर करना है और तीन सचार मिनट बात आप इससे एक कंटीनर में निकालने और ठंडा होने के रख दें और जैसी यह ठंडा हो जाएगा हमें से ब्लेंडर में ब्लेंड करके और इसका एक पाउडर बना लेना है और यह आपको कुछ ऐसा दिखने लगेगा आप चाहें तो इसका जादा अमाउंट बना के इससे आप स्टोर कर सकते हैं और जब भी पनीर की सबजी बनाएं आप इसका यूस कर सकते हैं तो यहां में इसका टू टेबल स बनाने के लिए मैंने एंड में डाला है एक बड़ा कटावा मिर्च और हम सभी को अच्छे से मिला लेंगे और आपको बहुत पसंद आने वाली है और मैं आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो और मेरी रेसिपी पसंद आई होगी और अगर पसंद आई होगी तो इस बीडियो को लाइक सबस्क्राइब और सादा से बादा शेयर करें कमेंट करके मुझे जरूर से बताएं हाव अब सेट अगे भीडियो और नेक्स वीडियो और थेक्वाटियो और थेक्व फोर वाचिंग